नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करता हूं कि भगवान की कृपा से आप सब लोग अच्छे होंगे और आनंद में होंगे। तो फ्रेंड्स, आज मैं आप लोगों के लिए बीस बाई पैंतीस फीट का पूरब मुखी घर का नक्शा लेकर आया हूं और यह उम्मीद करता हूं कि यह जो नक्शा है आप लोगों को जरूर पसंद आएगा। एक बात और, यह जो प्लॉट है यह गांव का है, छोटा सा जगह है, लेकिन चारों तरफ से ओपन है, तो इसमें वेंटिलेशन का कोई प्रॉब्लम नहीं होगा आप लोगों के लिए, क्योंकि यह चारों तरफ से ओपन है और छोटा सा ही है, लेकिन बहुत खूबसूरती से इसको बनाया गया है। नमस्कार दोस्तों, मैं हूं सतीश पांडे और आज मैं आप लोगों के लिए एक बेहद खूबसूरत प्लान लेकर आया हूं। तो फ्रेंड्स, जो लोग चैनल पर नए हैं या चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को जरूर दबाएं, जिससे कि आने वाले वीडियो का नोटिफिकेशन आप लोगों को मिलता रहे। हो सके तो दोस्तों में भी शेयर करें, जिससे कि सभी ज़रूरतमंद लोगों तक पहुंच सकें और सभी लोग इसका लाभ उठा सकें। तो फ्रेंड्स, चलिए इस प्लान को ब्रीफ में देख लेते हैं। जैसा कि आप लोग देख पा रहे हैं, इसका फ्रंट बीस फीट है और इसका जो लंबाई है वह है पैंतीस फीट। तो देखिए, यहाँ पे मेन गेट लग जाएगा। आप इसको स्टील का भी छोटा सा लगवा सकते हैं या वुडन का भी डोर लगवा सकते हैं। और ये एंट्रेंस फोयर है नौ फीट दो इंच बाई छः फीट तीन इंच का। तो बड़े आराम से आप यहाँ एक सोफा लगा सकते हैं, इतना तो जगह है ही इसमें। और यहाँ से हम आगे बढ़ेंगे तो यहाँ पे देखिए एक स्टेयर केस जो है बनाया गया है स्टार्टिंग में ही। देखिए एक गेस्ट रूम दिया गया है। गेस्ट रूम का साइज है नौ फीट दो इंच बाई आठ फीट का और इसमें आप अपने सुविधा के अनुसार फर्नीचर तैयार कर सकते हैं। और फ्रेंड्स, यहाँ पे देखिए किचन दिया गया है। किचन का साइज है नौ बाई छः फीट का और एक किचन प्लेटफॉर्म है। तो किचन के बारे में मैं आपको कुछ बताना चाहता हूँ कि जो किचन होता है, किचन का लेआउट होता है, उसमें जो चूल्हा रखा जाता है वह आप यहाँ पर रख सकते हैं इस प्लेटफॉर्म पे कहीं भी। तो उससे क्या होता है कि जब हम भोजन बनाएंगे तो अपना फेस पूरब दिशा की तरफ होना चाहिए, ऐसा जो है कहा जाता है। और यहाँ से हम आगे बढ़ेंगे तो यह देखेंगे डाइनिंग एरिया है, इसका साइज है चौदह बाई आठ फीट छः इंच, तो सफिशिएंट साइज है, एक मीडियम साइज है। और इसमें आप डाइनिंग टेबल चेयर का लेआउट कर सकते हैं। और यहाँ पे देखिए यह बाथ है चार बाई पाँच का और टॉयलेट है चार बाई तीन फीट का, तो सफिशिएंट साइज है ये और दोनों अलग अलग बनाया गया है। और यहाँ पे देखिए एक बेडरूम बनाया गया है जिसका साइज है नौ फीट दो इंच बाई दस फीट का और जो मास्टर बेडरूम है उसका साइज है नौ बाई बारह फीट का। तो जो मास्टर बेडरूम होता है वो होता है साउथ वेस्ट में, तो इसलिए साउथ वेस्ट में मास्टर बेडरूम बनाया गया है। वास्तु को ध्यान में रखा गया है इस पूरे प्लान में ही। और यदि आप लोगों का कुछ कमेंट है तो कमेंट्स करके हमें ज़रूर बताएं। तो जैसा कि आप लोग क्या देख पा रहे हैं कि यह प्लॉट चारों तरफ से ओपन है, तो चारों तरफ से इसमें विंडो लगाया गया है जिससे कि वेंटिलेशन का कोई प्रॉब्लम नहीं होगा। तो फ्रेंड्स, यदि आप लोगों का कुछ कमेंट है तो कमेंट्स करके ज़रूर बताएं यह प्लान आप लोगों को कैसा लगा। और फ्रेंड्स, हमेशा की तरह आप लोगों से रिक्वेस्ट है कि यदि अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, चैनल को सब्सक्राइब करिए, बेल आइकन को जरूर दबाइए जिससे कि वीडियो का नोटिफिकेशन आप लोगों को मिलता रहे। इस वीडियो को देखने के लिए और मेरे साथ जुड़े रहने के लिए आप लोगों का बहुत बहुत धन्यवाद।